फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे peplum blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर। 36 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है मैंने 1 मीटर और 1 मीटर मैंने Japani Fabric लिया है और 1.5 मीटर मैंने लिए हैं नेट। इसकी कटिंग पहले हमें लाइनिंग पर करनी है। तो स्क्रीन पर जो आपको मेजरमेंट दिख रहा है वही लेते हुए हमें इसकी कटिंग करनी है। तो जो peplum blouse है उसकी टोटल लेंथ है 24 इंच। तो हम जो ऊपर का पार्ट है उसमें हम 14.5 इंच ले रहे हैं, 1 इंच प्लस कर रहे हैं। और शोल्डर ले रहे हैं हम 5.5 इंच, आर्महोल ले रहे हैं 5.75 इंच और यहाँ पे चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 36 का फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच और 2 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी 30, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे 7.5 इंच, 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए और 1 इंच लेना है टक्स के लिए। इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे और 1 इंच से आर्महोल की साइड गोलाई देंगे। तो ये हमने बैक पार्ट की मार्किंग की और अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। टोटल लेंथ ले लिए 15.5 इंच। इस तरीके से यहाँ पर लाइन ड्रॉ करनी है हमें और यहाँ पर हमें आर्महोल लेना है 5.75 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 9 इंच, 2.5 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए क्योंकि ये फ्रंट पार्ट है तो हमें यहाँ पे 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए और 1 इंच से गोलाई देनी है आर्महोल पर। इस तरीके से कटिंग कर लेना है इनकी। तो ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। 3.5 इंच पर हम मार्किंग करेंगे और जो हुक होंगे वो हम बैक में करेंगे। टक्स पॉइंट होगा 10.5 इंच पर और यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। तो वन साइड से हम हाफ इंच लेंगे और एक साइड से हम 1 इंच लेंगे। लेंथ में हमें 2 इंच लेना है और यहाँ पर हमें शेप देना है। तो देखिए इस तरीके से शेप दे दिया है, कटिंग कर लेना है इसकी। तो कटिंग हमने यहाँ पर इसकी कर ली है और अब हम यहाँ पर स्लीव्स कट करेंगे। तो पहले हमें बैक आर्महोल मेज़र करना है। तो हाफ इंच हमें शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ देना है। जो आर्महोल आ रहा है वो आ रहा है 7.5 इंच, हाफ इंच इसमें प्लस करेंगे तो 8 इंच लेना है हमें। अब देखिए टोटल लेंथ जो है वो रख रहे हैं हम यहाँ पे 20 इंच, 2 इंच प्लस किया है मैंने मार्जिन का और आर्महोल था हमारा 8 इंच, तो 8 इंच पर हम मार्किंग करेंगे इस तरीके से और स्लीव्स डाउन करेंगे हम 3.5 इंच पर। यहाँ पर हमें स्लीव्स का शेप देना है और 2 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए।
स्लीव्स राउंड है हमारा सेवन इंच, उसका हाफ लेंगे three point five inch, two inch plus करेंगे मार्जिन के लिए और इस तरीके से लाइन ड्रॉ करते हुए इसे कट कर लेना है। तो देखिए स्लीव्स को हमने यहाँ पर कट कर लिया है और ये है इसका सेंटर पार्ट और यहाँ से हमें फ्रंट के लिए शेप देना है स्लीव्स में, जो फ्रंट में हम स्टिच करते हैं उसके लिए। और यहाँ पर हमने स्लीव्स को कट कर लिया है। अब देखिए जो नीचे के साइड की फ्रिल है वो हमें यहाँ पर लेनी है, तो मैं इसे ले रही हूँ पूरा 11 इंच, 9.5 हम इसे ले रहे हैं और 11 इंच लिया है तो हमने 1.5 इंच को एक्स्ट्रा लिया है। जो पूरा peplum blouse है हमारा उसकी लेंथ है 24 इंच और अपर पार्ट हमने 14.5 इंच का लिया था और जो फ्रिल हम इसमें लगाएंगे वो 9.5 इंच के लिए है और इसमें 1.5 इंच प्लस किया है। इस तरीके से हमने 11 इंच पर मार्किंग करते हुए यहाँ पर तीन तीन लेयर निकाल लेनी है इसकी इस तरीके से। तो मैं यहाँ पर प्लेट्स वाला इसे बनाऊंगी। तो इस तरीके से स्ट्रेट में हमें ये फैब्रिक को निकाल लेना है और बाकी जो फैब्रिक है उसकी हमें डिज़ाइन बनानी है। तो पहले हम फ्रंट पार्ट स्टिच करेंगे। तो देखिए जो मेन फैब्रिक है उसे रॉन्ग साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग रखनी है और इसे चारों साइड से स्टिच करना है। स्टिच हमने इसे कर लिया है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है और दूसरा पार्ट भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो दोनों ही पार्ट हमने स्टिच कर लिए हैं और इस पार्ट को भी हमने स्टिच कर लिया है। अब पेपर पेस्टिंग लेना है हमें और नेक बीट्स लेनी है हमें 2.75 इंच और इसकी जो लेंथ है वो ले रही हूँ मैं यहाँ पे 6.5 इंच। इस तरीके से हमें एक बॉक्स बनाना है और यहाँ पर हमें शेप देना है। तो इस तरीके से हमने इसका शेप दिया। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हमें यहाँ पे मार्किंग करनी है और इसे कट करना है। इसे हमने कट किया, लाइनिंग पर हम इसे पेस्ट करेंगे। तो देखिए इसे पेस्ट कर लिया है और साइड से इस तरह से हाफ इंच हमें इस तरह से फोल्ड करने के लिए लिया था, इसे फोल्ड कर लेना है हमें इसे और सेंटर पे हमें एक कट लगाना है और मार्किंग कर लेनी है।
इस तरीके से हमने मार्किंग कर ली है और ये फ्रंट पार्ट है, उस पर भी हमें कट लगा लेना है और सेंटर पे मार्किंग कर लेनी है और सेंटर को सेंटर पर रखते हुए सेंटर से एक रफ स्टिच करेंगे। और अब हमें यहाँ पर नेक को स्टिच करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है नेक का और पूरे ही नेक पर हमें कट लगा लेना है। पलट लेना है इसे। तो देखिए इसे हमने पलट लिया है, साइड से एक स्टिच कर लेना है। नेक को हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है और अब जो प्रिंसेस कट हमने कट किया था उसे हमें यहाँ पर स्टिच करना है। तो इस तरह से रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। इसी तरीके से दूसरा साइड का पार्ट भी हमें स्टिच करना है। तो दोनों ही पार्ट हमने स्टिच कर लिए हैं और अब नीचे की साइड हमें इसमें देखिए यहाँ पर हमें ये पूरा 9.5 इंच है, तो हमें Lining Fabric लेना है और 9.5 इंच पर इस तरीके से मार्किंग करनी है। लेंथ में हमें 6.5 इंच लेना है और यहाँ से हमें इस तरीके का शेप देना है। ये देखिए इस तरीके से इसे कट कर लेना है और इसे हमने मेन फैब्रिक Net Fabric पर भी कट कर लिया है। तो दो पार्ट्स कट करने हैं हमें इसके। तो जो Net Fabric रखा है उसे राइट साइड पर रखा है, इसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए इस तरीके से स्टिच करना है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे और यहाँ पर कट लगाएंगे। पलट लेना है इसे और साइड से स्टिच करना है। इसकी जो गोलाई है वो हमें अच्छे से निकाल लेनी है और साइड से भी इसे स्टिच कर लेना है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है और दूसरा पार्ट भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो दोनों ही पार्ट हमने स्टिच कर लिए हैं और देखिए सेंटर से इसको इस तरीके से रखना है और इसे स्टिच करना है। तो पिनअप कर लेना है पहले हमें यहाँ पर और फिर हमें इसे स्टिच करना स्टार्ट करना है। तो देखिए यहाँ से हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। तो वन साइड का पार्ट हमने स्टिच कर लिया है इस पर, दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया है और अब नीचे के साइड इसमें पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ है 1.5 इंच और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से कर लेना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे।
तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया है और आर्म होल पर हमें हाफ इंच की गुलाई देनी है, जो कि हम प्रिंसेस कट में बाद में ही कट करते हैं। दोनों ही आर्म होल हमें इसी तरीके से रेडी करना है। फ्रंट पार्ट हमारा रेडी हो चुका है। बैक पार्ट की नेक विड्थ 2.75 इंच ली है मैंने और इसकी जो लेंथ है वो ले रही हूँ मैं यहाँ पर 11 इंच। एक बॉक्स बनाना है और यहाँ पर हमें शेप देना है। ये देखिए इस तरीके से शेप दे दिया है हमने इसका और इसे कट करेंगे। तो बैक में हमें हुकाई की पट्टी लगानी है, तो इसलिए हमने सेंटर से इसे कट कर लिया है। जो मेन फैब्रिक है उसे भी कट कर लेना है। और अब हम यहाँ पे नेक को स्टिच करेंगे। तो मैं यहाँ पर पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो यहाँ पर पेपर पेस्टिंग यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से मेन फैब्रिक को हमने राइट साइड पर रखते हुए उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए नेक को स्टिच किया है। पूरे ही नेक पर हमें कट लगा लेना है और इसे पलट लेना है। देखिए इसे हमने पलट लिया है और साइड से इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया और बाकी साइड से भी इसे हम स्टिच करेंगे। और इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है। हमारा जो साइड का पार्ट है उसे भी हमें इसी तरीके से स्टिच करना है। अब देखिए यहाँ पर हमने दोनों पार्ट स्टिच कर लिए हैं। अब हमें यहाँ पर जो पार्ट है हमारा उसको नीचे रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग इस तरह से रखते हुए और जो नेक है वहाँ पर हमें इस तरह से मार्किंग कर लेनी है इसकी। ये देखिए हमने मार्किंग कर ली है और इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर भी हमने दो पीस लिए हैं जैसे कि हमने फ्रंट में लिए थे और Net Fabric पर भी इसे कट कर लिया है। और अब इसे हम स्टिच करेंगे। तो जो Net Fabric है उसे राइट साइड पर रखना है और उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए इसी तरीके से इसे स्टिच करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है और गोलाई पर हमें कट लगाना है। पलट लेना है इसे और साइड से स्टिच करना है। बाकी साइड से भी स्टिच करेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट करना है। तो देखिए दोनों ही पार्ट रेडी कर लिए हैं और अब बैक पार्ट पर हमें इस तरीके से रखते हुए इसे स्टिच करना है। तो देखिए जो नेक है वैसे ही हमारे यहाँ पर डिज़ाइन आ गई है। अगर नहीं आती है तो आप पहले उसे बराबर करिए और फिर आप यहाँ पर इसे अटैच करिए।
तो दोनों ही पार्ट्स हमने यहाँ पर रेडी कर लिए हैं और अब हमें यहाँ पर हुक की पट्टी लगानी है। तो देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। अब पट्टी के ऊपर से स्टिच करना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे अंदर के साइड फोल्ड करना है और इसको पलटते हुए एक बार और स्टिच करेंगे। तो हुक की पट्टी हमने यहाँ पर लगा ली है और अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। तो देखिए इसे नीचे के साइड रखते हुए स्टिच करेंगे और इसे हमें थोड़ी चौड़ी लेना होता है और ऊपर की साइड से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और साइड से इसे स्टिच करेंगे। साइड से एक स्टिच और कर लेना है और यहाँ पर हमें बैक टक्स लगाना है। तो बैक टक्स की जो लेंथ है वो रखी है मैंने यहाँ पर फोर इंच और नीचे की साइड इसमें पट्टी भी लगा लेनी है जैसे हमने फ्रंट में लगाई थी। पट्टी हमने यहाँ पर लगा ली है और अब हमें यहाँ पर शोल्डर को स्टिच करना है। तो इस तरीके से रखते हुए शोल्डर को स्टिच करेंगे। ऐसे ही दूसरा शोल्डर स्टिच करना है। शोल्डर को स्टिच कर लिया है हमने। शोल्डर में जो एक्स्ट्रा है उसे यहाँ पे कट कर लेना है इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर हमने ये पट्टियाँ ली है, फ्रिल ली है, तो ये टू इंच है हमारी और इसकी जो लेंथ है वो ट्वेंटी फोर इंच है। तो जितनी भी पट्टियाँ मैंने यहाँ पर फ्रिल ली है उसकी लेंथ ट्वेंटी फोर ही है। और यहाँ पर हमने इसे Net Fabric के टू पीसेस लिए हैं और इन पर पीको कर लिया है और इसकी भी विड्थ हमने टू इंच ली है और लेंथ में ये भी ट्वेंटी फोर इंच है। और देखिए अब जो स्लीव्स है उसे सेंटर पे हमें मार्किंग करनी है और यहाँ पर हमें प्लेट्स डालनी है इसमें। तो देखिए टोटल जो हमारी स्लीव्स है वो ट्वेंटी इंच रखनी है हमें। तो यहाँ पर हमें जो Net Fabric है उस पर हमें फाइव इंच की फ्रिल लगानी है। तो मतलब जो फ्रिल हम लगाएंगे वो पूरी फाइव इंच आनी चाहिए और इस तरीके से हमें ये स्टिच करना है। और जो नेट प्लेन Net Fabric है उसकी जो फ्रिल की लेंथ होगी वो टेन इंच होगी। और फिर से हम यहाँ पर Net Fabric जो है वो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। इस तरीके से स्टिच कर लिया है। तो देखिए इस तरीके से हमें गैदरिंग्स टाइप का इसमें डालना है, प्लेट्स डालते जाना है। तो देखिए ये जो हम प्लेट्स डाल रहे हैं उसकी लेंथ है फाइव इंच होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और ये जो प्लेन नेट है उसकी टोटल लेंथ होनी चाहिए टेन इंच। तो देखिए यहाँ पर हमने ये प्लेट्स डाल ली हैं इसमें और इस तरीके से सेंटर पे हमें मार्किंग करनी है।
और इसे सेंटर पे रखते हुए हमें स्टिच करना है। तो ये जो हमारा Net Fabric है उसमें साइड से जो नेट था प्लेन नेट, मैंने उसको यहाँ पर यूज़ में लिया है। अगर आपका भी नेट ऐसा हो तो आप भी इसको यूज़ में ले सकते हैं इस तरीके से, और भी अच्छी डिज़ाइन बना सकते हैं आप यहाँ पर। और इसको सीधा करते जाना है और स्टिच करते जाना है, क्योंकि ये स्टिच हम प्लेट्स डालते हैं तो ये फोल्ड हो जाती है, तो आपको इसका सीधा करते हुए स्टिच करना है। इस तरीके से हमने इसे स्टिच किया है यहाँ पर। और अब यहाँ से हमें इस तरीके से स्टिच कर लेना है इसे। दूसरी जो स्लीव्स है उसे भी हमें इसी तरीके से रेडी करना है। और अब देखिए स्लीव्स को अटैच करेंगे हम यहाँ पर, तो सेंटर पे इस तरह से रखते हुए और यहाँ पर हमें स्टिच करना है इसे। स्लीव्स में जो हम एक्स्ट्रा पार्ट कर, कट करते हैं उसे हमें फ्रंट पर स्टिच करना है और इसी तरीके से हमें दूसरे साइड भी स्टिच करेंगे। तो देखिए स्लीव्स को हमने स्टिच कर लिया है, दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से स्टिच की है और सेंटर पे हमें पिनअप करते हुए और साइड से हम इसको स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है और दूसरे साइड भी हमें इसी तरीके से स्टिच करना है। और देखिए blouse को उल्टा कर लेना है और साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे और सेंटर से हमें यहाँ पर चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट है नाइन इंच और वेस्ट का फोर्थ पार्ट है सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो हमें इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। और देखिए यहाँ पर स्लीव्स जो है सेवन इंच है राउंड में और यहाँ पर है स्लीव्स राउंड सेवन इंच, उसका हाफ लेना है थ्री पॉइंट फाइव इंच। और इन चारों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पर फिटिंग लगानी है। इसी तरीके से दूसरे साइड भी हम फिटिंग लगाएंगे। और अब देखिए जो फ्रिल हमने यहाँ पर कट की थी उसे हमें नीचे के साइड से इस तरीके से फोल्ड करना है।
और थ्री पार्ट्स लिए थे हमने इसके, तो उनको साथ में हमें ज्वाइन करना है और इस तरीके से नीचे के साइड से फोल्ड करना है। तो देखिए हमने इसे फोल्ड किया और साइड से भी इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो देखिए इसे फोल्ड कर लिया है और अब हमें यहाँ पर प्लेट्स डालनी है। तो जो हमारी वेस्ट है थर्टी है, तो प्लेट्स हमें ऐसी डालनी है कि थर्टी इंच ही आई है टोटल प्लेट्स डालने के बाद। तो देखिए इस तरीके से हमें इस पर प्लेट्स डालनी है। पूरे ही फैब्रिक पर हम इसी तरीके से प्लेट्स डालकर इसे रेडी करेंगे। तो देखिए हमने पूरे ही फैब्रिक पर प्लेट्स को डाल लिया है और अब हम blouse में इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए बैक पार्ट से हम लगाना से स्टार्ट करेंगे क्योंकि बैक साइड हमारी ओपन साइड है। तो देखिए इस तरह से रखना है इसे और स्टिच करना है। पूरे ही blouse में हमें इसी तरीके से अटैच कर लेना है, इसे स्टिच कर लेना है। और प्लेट्स आपकी छोटी या बड़ी होती है तो आप एक दो प्लेट्स निकाल कर उसे बराबर में कर सकते हैं, blouse के बराबर ही कर लेना है आपको। तो देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया है। तो फ्रेंड्स हमारा ये peplum blouse बनकर रेडी है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.